हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Windows 11 में audio आउटपुट डिवाइस के बीच कैसे switch करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में सिस्टम दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन ही दिख जाएगा साउंड का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे choose where to play sound, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके केस में दिखने लग जाएगा। इसके बाद आपके सिस्टम या लैपटॉप के अंदर जितने भी साउंड कनेक्टेड होगा यहाँ पे उसका लिस्ट दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे उस डिवाइस को सेलेक्ट कर लेना है जिसके अंदर आपको साउंड आउटपुट चाहिए। मान लीजिए आपके केस में एक से ज्यादा होगा तो इस तरह से दिख जाएगा। यदि आपको स्पीकर पे चाहिए तो इस तरह से आप स्पीकर सेलेक्ट कर सकते हैं, या ऐसे ही आपके केस में कोई और डिवाइस होगा तो उसको आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो इस तरह से आप उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यदि आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसके अंदर यहाँ पे और भी ज्यादा ऑप्शन दिख जाएगा। अब आप यहाँ से इसका वॉल्यूम कम ज्यादा कर सकते हैं। लेफ्ट चैनल कम ज्यादा करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, राइट चैनल कम ज्यादा करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। यदि साउंड टेस्ट करना है तो यहाँ से आप साउंड भी टेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यदि आपके केस में यहाँ पे वो ऑप्शन नहीं दिखता है तो यदि आप इसके अंदर डिवाइस को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप डिवाइस भी ऐड कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से यहाँ पे डिवाइस सेलेक्ट करके उसको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद यहाँ पे वो लिस्ट आ जाएगा। यानी तो और भी ज्यादा आप साउंड का सेटिंग चेंज करना चाहते हैं, यानी शॉर्टकट तरीके में फास्ट तरीके से आप इसको यूज करना चाहते हैं, आउटपुट सेटिंग चेंज करना हो तो वॉल्यूम कम ज्यादा करना हो तो कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको साउंड का आइकन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे साउंड वॉल्यूम कम ज्यादा करने के लिए दिख जाएगा। यदि आपको कम करना होगा तो यहाँ से आप कम कर सकते हैं। ऐसे ही यदि आपको ज्यादा करना होगा तो यहाँ से आप ज्यादा कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ से आप कम ज्यादा कर सकते हैं। इसी तरह आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एरो का निशान दिख जाएगा, यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आपके केस में जितना भी डिवाइस कनेक्टेड होगा यहाँ पे आपको सारा डिवाइस दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे जिस भी डिवाइस के अंदर आउटपुट लेना चाहते हो वो डिवाइस यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए यदि आपको इस डिवाइस पे आउटपुट चाहिए साउंड का तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करते हैं इस तरह से यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। इसके बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आप यहाँ पे साउंड चेक कर सकते हैं। आपके केस में उस डिवाइस पे साउंड आउटपुट जाना शुरू हो जाएगा। इसी तरह यदि आपको दूसरा डिवाइस पे साउंड आउटपुट चाहिए तो यहाँ से क्लिक करके आप दूसरा डिवाइस सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद इस डिवाइस पे साउंड आउटपुट जाना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे जिस भी डिवाइस के अंदर साउंड आउटपुट चाहिए वो डिवाइस यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो ये सेटिंग आप यहाँ से भी कर सकते हैं। इसके अलावा भी यदि आपको जो पीछे मैंने आपको बताया है उस सेटिंग पे जाना होगा, यहीं से जाना होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा मोर वॉल्यूम सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अभी आपको सेम वही वाला विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप सेम सेटिंग यहाँ से भी कर सकते हैं। तो दोनों सेटिंग में से आप जिस भी सेटिंग को यूज करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से इसको यूज कर सकते हैं। आउटपुट सेटिंग चेंज कर सकते हैं, आउटपुट डिवाइस चेंज कर सकते हैं, साउंड चेंज कर सकते हैं, ये सारा कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.